आज हमारी शादी को 20 साल पूरे हो जाएंगे, तो जो मैंने सीखा वो सब कुछ तो आपके साथ नहीं शेयर कर सकता, भाई 20 से 21वें साल में भी जाना है। पर जो कुछ चीज़ें मैंने सही करी और जो काफ़ी चीज़ें मैं सही कर सकता था वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और शिवानी ने तो खैर आज तक जो भी किया वो सभी कुछ सही ही किया है। जो मेरी सबसे बड़ी अक्लमंदी थी वो ये कि बच्चों को लेकर जो मैंने अपनी प्रेफरेंसेस थी वो पहले ही डिस्कस कर ली कि भाई मुझे बच्चे नहीं चाहिए, मैं 22 का हूँ और मुझे अपनी आज़ादी पसंद है। हाँ, कल को अगर बड़ा होने के बाद परिवार बड़ा करने की इच्छा हुई तो हम किसी बच्चे को अडॉप्ट करके उसकी जिम्मेदारी उठाएंगे, बजाय कि एक नई जान को दुनिया में लाएं।
मुझे तो पता ही नहीं था कि ज़िंदगी जीने का ये भी एक तरीका है। मेरे हिसाब से तो ज़िंदगी सिर्फ एक डिफ़ॉल्ट पैटर्न पे ही जी जाती है, पहले शादी और फिर बच्चे। तो रॉबिन ने जब मुझे ये आइडिया प्रपोज़ किया तो मैंने कहा why not.
जो दूसरी चीज़ मैंने पहले ही क्लियर कर दी थी वो ये कि भाई ना तो मेरे पास ज़्यादा पैसे हैं और ना ज़्यादा पैसा कमाने की कोई इच्छा है। बस इतना पैसा चाहिए कि भाई रेस्टोरेंट में जाएं तो मेन्यू में प्राइस देख के ना खाना ऑर्डर करना पड़े।
मेरे पैसे की नीड सिर्फ इतनी थी कि मेरी जो बेसिक नीड्स है वो फुलफ़िल हो जाएं, जो कि हो रही थी क्योंकि मैं फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट थी। मेरी प्रायोरिटी पे उस समय ये था कि जिस इंसान से मैं प्यार करती हूँ उसके साथ मैं ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत कर पाऊँ।
अब यहाँ पे मैं चूक गया क्योंकि डेटिंग के दौरान हमें इतना कम समय मिलता था कि लगता था भाई जितना समय मिले उतना ही कम होगा। पर जब शादी के बाद इकट्ठे समय व्यतीत करने को मिला तो समझ में आया कि भाई जितना समय में मेरा काम बन जाता है शिवानी के लिए वो काफ़ी नहीं है, और ये इम्बैलेंस पिछले 20 साल में ज़्यादा बदला नहीं। पर और बहुत सी चीज़ें बदल गई। भाई जाहिर सी बात है कि अगर 32 साल वाला रॉबिन भी वैसा ही रहता जैसा 22 साल वाला था तो ग्रोथ कहाँ गई। पर समस्या ये थी कि भाई शिवानी ने तो साथ रहने की कमिटमेंट करी थी 22 साल वाले शहरी रॉबिन को, और 32 साल वाला रॉबिन कहता भाई मुझे तो गांव रहना है, मुझे तो अपनी सब्जी खुद उगानी है और मेरे जीवन का मुद्दा है अच्छा काम।
जब हमारी शादी हुई तो हम सिर्फ 22 साल के थे और उस समय मुझे ये नहीं पता था कि लाइफ में बहुत बड़े-बड़े चेंजेस भी होते हैं। रॉबिन के साथ एक दशक बिताने के बाद मैंने तरह-तरह के बदलाव अपनी ज़िंदगी में होते हुए देखे। मैंने एक इंसान को बदलते हुए देखा, रिलेशनशिप को बदलते हुए देखा और सिचुएशन को बदलते हुए देखा, जो काफ़ी पेनफुल था, पर क्योंकि मैं इनके साथ रहना चाहती थी इसलिए इनके साथ चलती रही।
अब चलती रही या घसीटी गई, और शिवानी का कहा मान भी लें कि अब खुश है, तब भी एक तुक्का ही लगा। बेहतर तो ये होता कि हम पहले ही डिस्कस कर लेते कि भाई हमारे जो भी अनुभव हैं, चाहे वो किताबें हैं या ट्रैवल है या फिल्में हैं, हम उनको शेयर रखेंगे ताकि हमारा जो बदलाव है वो एक गति से हो और एक दिशा में हो। फिर भी अगर दोनों पहिए अलग-अलग दिशा पकड़ लेते हैं तो बजाय कि गाड़ी जाम हो जाए, दोनों अपनी अपनी राह चले जाएं। लेकिन जितनी भी डिस्कशन कर लो कुछ विवाद तो होंगे ही। भाई कई लोगों को अपना सारा सामान करीने से एकदम ऑर्गेनाइज पसंद है और कई लोगों को अपना सारा सामान आंखों के सामने जैसे एक आर्टिस्ट स्पेस।
और ऐसे विवाद संवाद की बजाय अपनी अपनी स्पेस से सुलझाए जा सकते हैं। जो एक और बात मुझे समझ में आई वो ये कि भाई दो मोटे कारण हैं जिसकी वजह से हमारे रिश्ते सोशल मीडिया पोस्ट से कम और हमारे माँ बाप के रिश्तों से ज़्यादा मेल खाते हैं। एक तो कोई हमें ये नहीं बताता कि जो शादी का प्रचलित रूप है बस एक रूपरेखा है, एक टेम्पलेट है जिसे दो लोग आपसी रजामंदी से कस्टमाइज कर सकते हैं और अगर ये डिस्कशन शादी से पहले हो तो बेहतर है। और दूसरा ये कि जब हम औरों से अपनी तुलना करते हैं तो भाई अपना तो हमें सब पता होता है, पर उनका सिर्फ़ उतना ही जितना उन्होंने दिखाया होता है और बहुत से लोग बहुत सी बातें सार्वजनिक नहीं करते। एक और डिस्कशन जो शादी से पहले ही हो जानी चाहिए वो है लेन देन की, कि भाई अगर आपको किसी का साथ चाहिए तो थोड़ी तो आपको अपनी आज़ादी देनी पड़ेगी। अब इसको कोई माने या ना माने, पर ज़ाहिर सी बात है कि अगर आपने एक हाथ से किसी का हाथ पकड़ा है तो उस हाथ से अब आप कुछ और तो नहीं ही कर सकते।
खलील जिब्रान की कुछ रिलेशनशिप्स पर पंक्तियाँ हैं जो मुझे काफ़ी पसंद हैं, पर अभी लाइफ में मैं पूरी तरह से उन्हें अप्लाई नहीं कर पा रही, पर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। वीणा के तार अलग अलग होते हुए भी एक सा संगीत उपजाते हैं। साथ होने के लिए हमेशा पास खड़े होने की ज़रूरत नहीं होती। मंदिर के स्तंभ एक दूसरे से एक तय दूरी पर ही होते हैं। एक दूसरे को प्रेम करो, पर प्रेम के बंधन में बांधो नहीं।